गौालियर शहर की कहानी के शुरुआत हमने एक ऐसी जगा से की जो ना तो जादा फेमस है और ना ही लोग इसके बारे में जादा कुछ जानते हैं कमाल की बात ये थी कि गौालियर फोर्ट के रास्ते में भी इस जगा का एक छोटा सा हिस्सा दिखाई देता है हम बात कर रहे हैं गोपाचल परवत में बने हुए जैन रॉककट मॉनुमेंट्स की जिसका एक हिस्सा गौालियर फोर्ट से कुछ दूरी पर एक पत्थर की बावली के नाम से फेमस है कर दोर्ट से को पत्थर का एक है झाल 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 एक पत्थर की बावली में आपको 7th और 15th सेंचुरी के जैन रॉककर्च मॉनुमेंट्स देखने को मिलेंगे टोटल यहाँ पर 26 गुफाएं हैं जो जैनिजम, स्पिरिच्वल टीचर्स, श्री रिशबनात, नीमिनात, पार्शबनात और श्री महावीर स्वामी जी को डेडिकेटेड हैं इसके साथ यहाँ पर आपको 1468 से 1473 AD के बीच के 13 inscriptions भी देखने को मिलते हैं मुगल एम्परर बाबर ने इन statues को destroy करने की कोशश की, इसलिए कुछ statues के faces आपको गायब दिखते हैं इन statues के strong built और height को देख कर आप surprise जरूर होगे और यह जगा actually में बहुत interesting और beautiful है तो अगर आप एक history lover हो, photography का शौक रखते हो और ग्वालियर में हो, then do visit this place अब इसमें आपको एक चीज़ बिताऊंगा, अगर आपको इस जगा पर आना है, तो landmark है डी डी मॉल, एक डी बी है और एक डी डी है, आपको डी डी मॉल आना है, अगर उससे simple अगर आपको देखना है तो country in suites, country in suites के अधर, कि यह एकदम पास में है, तो आप map पे country in suites डालिएगा, और वहाँ से आपको यह easy पड़ेगा, पार्किंग अंदर ही है, ज्यादा बड़ी पार्किंग निये, limited पार्किंग है, दूसरे सबसे important point, वीडियो बनाना allowed है, बट आपको जो यहाँ के व यह उस चीज़ के वेडियो में आपको ही तो कि कॉ सप्री यह वेडियो कि यह शिवक्डर् के जो ए हरसे लुगाने है और अगर ऐस आप पूछे के हिज क्राश merOH जोडने से बट जोस्त अना ने यह सा डालियो में भी यह मते है तो सबसे पहले हैं और अफ जो बड़ीर न डिन्जु आफिए अब द में शांट अब कर रोग में आफिंसे Ale만 निए निए टाएली त्यांट टिंड रहो है वह भाद निए टीन लोग भरे पड़ें एव वह सालेंट प्लेस बहुत मजाएगा मस कम ही आफ में चलें और जो छब आफट झाल झाल